नमस्कार, आप सभी के एक और नई लाइव ट्रेडिंग की वीडियो में मैं आपको यहाँ पे स्वागत करता हूँ। और यहाँ पे आज अभी देखेंगे तो जो मेरा करंट अभी प्रॉफिट अप्रॉक्स चल रहा है इक्कीस सौ बाईस सौ के अप्रॉक्स प्रॉफिट चल रहा है। मैंने यहाँ पे अठारह हज़ार एक सौ पचास की पी को शॉर्ट किया है सौ क्वान्टिटी को, और सत्रह हज़ार आठ सौ पी को बाई किया है फॉर हेजिंग के लिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो टोटल मिलाकर करके दोनों में फिफ्टी रुपीज़ के अप्रोक्स यहाँ पर लॉस चल रहा है, जो कि फाइनल प्रॉफिट है इक्कीस सौ पैंतालीस रुपये। ये मेरा मॉर्निंग ट्रेड था, आ, मैं इसको पोजिशनल ट्रेड था, होल्ड करके फ्राइडे को रखा था। तो जो आज मुझे मार्केट ओपन होते ही इसमें बाईस सौ बीस रुपये का प्रॉफिट मिला था। और अभी मैंने बैंक अभी मैंने निफ्टी को शॉर्ट किया है और इसके पीछे के क्या रीज़न है कि जो मैंने इसको शॉर्ट किया है मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप एक लर्निंग कंटेंट आप ऐड कर सकें। तो मैंने यहाँ पे आप देखेंगे तो मैं निफ्टी का चार्ट आपको लगा कर करके दिखाता हूँ कि मैंने इसको क्यों शॉर्ट किया है। तो यहाँ पे निफ्टी आप देखेंगे कि एक फर्स्ट टाइम यहाँ पे सपोर्ट लेता है। फर्स्ट टाइम सपोर्ट लेने के बाद एक फर्स्ट बॉटम यहाँ पे क्रिएट किया, निफ्टी यहाँ पे आकर करके फर्स्ट बॉटम क्रिया क्रिएट किया, फिर एक यहाँ से एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने की कोशिश किया, फिर यहाँ पे एक रिजेक्शन मिला, फिर यहाँ से रिजेक्शन मिल रहा है तो फिर यहाँ पे आकर के देखेंगे कि थ्री मिनट पे मल्टीपल टाइम कैंडल होल्ड किया और फिर यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये वाला मोमेंटम करता है तो यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न्स बनेगा और डब्लू पैटर्न्स में नेकलाइन के ब्रेकआउट होते ही हम लोग ट्रेड बनाते हैं। कल की मैंने ये इस स्ट्रैटेजी को वीडियो में आ, मैंने सारा चीज़ों को एक्सप्लेन किया था। अगर आप डबल बॉटम और डब्लू पैटर्न स्ट्रैटेजी का वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो मैं आई बटन पे दे दूंगा, वहाँ पे जाकर करके आप देख लेंगे। और डबल बॉटम में क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट बॉटम क्रिएट किया, फिर अपर गया, फिर सेकेंड बॉटम जब यहाँ पे क्रिएट करने लगा तो इसके नीचे का मेरा स्टॉप लॉस है और कहीं ना कहीं मैं यहाँ पे इसको आ, आ, पुट को शॉर्ट किया हूँ। मेरा व्यूज़ है कि यहाँ से थोड़ा सा निफ्टी एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू कर सकती है चालीस पचास पॉइंट का, तो हम लोग उसके लिए वेट करेंगे। और ये वाला अगर लेवल नेक लाइन को ब्रेक कर दिया तो फाइनल है कि यहाँ से तीस चालीस पॉइंट का हम लोग का मोमेंटम निफ्टी में अपसाइड के लिए देखने के लिए मिल जाएगा। तो उसके रिगार्डिंग ही मैंने यहाँ पे डबल बॉटम बनते हुए मैंने निफ्टी को शॉर्ट किया है। और अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे कॉस्ट टू कॉस्ट ही चल रहा है, अप्रोक्स मिलाकर करके फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट है। तो वेट करते हैं और इसमें ज़्यादा नहीं, अगर आप इसकी अगर देखें तो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो इसकी हाई जो है सतहत्तर रुपया पे, सतहत्तर रुपया का हाई है। इस निफ्टी को अठारह हज़ार एक सौ पचास को मैंने शॉर्ट किया है, तो इसमें मुझे सत सात रुपया का स्टॉप लॉस है दो क्वांटिटी में, तो सात सौ रुपया का इसमें लॉस रहेगा। सात सौ अगर ये सतहत्तर को क्रॉस कर देगा तो मैं यहाँ से निकल जाऊँगा, नहीं तो अभी इसको होल्ड करके रखूँगा, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो हिसाब से मैंने ट्रेड लिया था, कहीं ना कहीं यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे डब्लू पैटर्न्स क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है मार्केट यहाँ पे, और यहाँ पे एक डब्लू डबल बॉटम बनाने के बाद अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू कर रहा है। वेट है इस नेक लाइन के लिए, अगर ये इस नेक लाइन को ब्रेक करता है तो अप साइड की रैली आपको निफ्टी में कुछ पॉइंट्स के देखने के लिए मिलेगी और उसी का बेनिफिट्स हम लोग आज उठाएंगे। तो अभी जो मैंने ट्रेड लिया है उसमें देख लेते हैं। तो देखेंगे तो यहाँ पे दो सौ के अप्रोक्स यहाँ पे प्रॉफिट चल रहा है और वेट करते हैं कि क्या होता है। आप 200 के यहाँ पे फाइनल अभी प्रॉफिट 200 250 के अप्रोक्स प्रॉफिट चल रहा है। तो टोटल प्रॉफिट भी धीरे धीरे स्लोली स्लोली इंक्रीज कर रहा है। 2500 के अप्रोक्स हम लोग प्रॉफिट में इनरोल हो चुके हैं। देखते हैं क्या होता है। आप देखेंगे कि 400 के प्रॉफिट में इनरोल हो चुके हैं, यहाँ पे साढ़े चार सौ पाँच सौ के अप्रोक्स आ चुके हैं। तो देखते हैं जो भी होगा मैं आप लोगों को लाइव अप टू डेट करते रहूँगा। तो फाइनली गाइज यहाँ पे आप देखेंगे कि मैंने अपना प्रॉफिट आज का टोटल बुक कर लिया है और आज के लिए मेरा हो चुका है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो मैं टोटल आज प्रॉफिट सोलह सौ सॉरी सॉरी छब्बीस सौ पाँच रुपये का मैंने प्रॉफिट बुक किया है। इसमें जो मैंने सेल किया था उसमें चार सौ पच्चीस रुपये का प्रॉफिट बुक किया। क्यों किया मैं उसके यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो प्राइस यहाँ पे मल्टीपल टाइम यहाँ पे इस कैंडल ने होल्ड करने लगा और होल्ड करने के बाद फिर एक डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू करने लगा। तो मैं थोड़ा सा एग्रेसिव होकर करके ट्रेड से एग्जिट हो जाना बेहतर समझा, क्योंकि जो प्रॉफिट मिल जाता है ना उसको ले जाना घर सीखे। ले जाने के बाद क्या होता है ना क्योंकि नेक्स्ट डे आप एक बेहतर माइंड और बेहतर सेटअप के साथ आप ट्रेड कर सकते हो, फ्रीली होकर ट्रेड कर सकते हो। अगर आज मैंने उस ट्रेड में लॉस कर देता तो फिर कल मैं एक सही माइंडसेट से हो सकता था मैं ट्रेड नहीं कर पाऊँ। तो इसलिए हालांकि यहाँ पे तीन हज़ार रुपये का भी ऊपर प्रॉफिट चल रहा था, लेकिन मैं वेट कर रहा था इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट के लिए। लेकिन यहाँ पे मल्टीपल फैक्टर, यहाँ पे मल्टीपल कैंडल होल्ड्स किया, ब्रेक नहीं किया, तो मैं बेहतर समझा कि यहाँ से निकल जाने के लिए। तो आज के लिए इतना ही मेरा काफ़ी है। फिर मिलते हैं next day next learning video के साथ।